जालमा में एज ए Scientist ज्वाइन के करने के पहले मेरा selection UPSC senior veterinary officer में हो गया था। आज मैं वैज्ञानिक हूँ, लेकिन अगर मैं Navodaya नहीं आता तो क्या होता, मैं ये आपको बताना चाहूँगा। अगर मेरा entrance Navodaya में नहीं होता तो शायद मैं उसी गांव में मजदूरी या फिर खेती कर रहा होता। मैं गांव में रहता था और सही कहूँ तो मैं ABCD भी नहीं जानता था उस समय। अपने आप को कनेक्ट कर पाया तो पहली बार मेरे इंग्लिश में 100 में 93 और मैथ्स में 100 में 100 आए। वहाँ से निकल के मेडिकल की तैयारी के लिए पटना आ गए। वहाँ से रियल लाइफ शुरू हुआ, स्ट्रगल शुरू हुआ और फिर पता चला कि हम लोग किस जन्नत में थे। अगर Scientific कंट्रीब्यूशन की बात करें तो मैंने अपने टीम के साथ National Institute of Virology में एक नए वायरस का इंडिया में पहली बार खोज किया, जिसका नाम है टायोमेन वायरस। हम लोग इबोला, निपा जैसे वायरस को हैंडल करते हैं। 20 Research आर्टिकल्स मैंने पब्लिश किए हैं। Navodaya ने हम लोगों को एक ऐसा मुकाम दिया है, एक ऐसी ज़िंदगी जी है जहाँ पर हमें हार मानने के लिए नहीं सिखाया जाता। नमस्कार भाई और बहनों, मैं Dr Vimal Kumar, अभी Scientist के रूप में मैं Indian Council of Medical Research, National Jalma Institute for Leprosy and Other Mycobacterial Diseases में काम कर रहा हूँ, जो कि आगरा में स्थित है। अगर स्कूलिंग की बात की जाए तो मेरी स्कूलिंग जो है jnv Dumka Jharkhand से हुई है। वहाँ मैं 6 से 12 तक की पढ़ाई किया हूँ। मैं 92 बैच का हूँ और 99 में पास आउट हुआ हूँ। शुरुआत हुई है एक छोटे से गांव से जिसका नाम है Chichara. मुझे बिल्कुल भी पता नहीं था Navodaya क्या है, उसमें कैसे इंटर करते हैं, उसके एग्ज़ाम होते हैं या फिर डायरेक्ट एंट्री होती है। तो इसके बारे में मुझे मेरे पिताजी से पता चला, जो कि पढ़ाई के प्रति बहुत ही जागरूक थे। मैं गांव में रहता था और सही कहूँ तो मैं ABCD भी नहीं जानता था उस समय। फिफ्थ तक मेरी यही हाल रहा। फिर धीरे धीरे मेरे पिता ने मुझे पढ़ाना शुरू किया और जब उनको पता चला कि एग्ज़ाम के लिए आ गया है Navodaya का फॉर्म, तो उन्होंने ही भरवाया। मुझे कुछ नहीं पता था मैं कहाँ का फॉर्म भर रहा हूँ, कैसा फॉर्म भर रहा हूँ, बस मैंने सिग्नेचर कर दिए, फॉर्म उन्हें नहीं भरा। उसके बाद अचानक एक दिन उन्होंने कहा कि तुम्हारा Navodaya में सिलेक्शन हो गया है। और दो बार मेरे जीरो आए थे इंग्लिश में जब मैं पढ़ रहा था। तो जब Navodaya गया और वहाँ की पढ़ाई से जब मैं अपने आप को कनेक्ट कर पाया तो पहली बार मेरे इंग्लिश में 100 में 93 और मैथ्स में 100 में 100 आए और वहाँ से मेरी एक नई कहानी शुरुआत हुई जो कि यहाँ तक जारी है। आज मैं वैज्ञानिक हूँ, लेकिन अगर मैं Navodaya नहीं आता तो क्या होता, मैं ये आपको बताना चाहूँगा। मेरा गांव नाम Chichara, बहुत सुदूर Jharkhand के सुदूर इलाके में स्थित, जहां आज तक ना सड़क है, ना बिजली है, ना पानी है। वहाँ के लोग अभी भी नदियों में थोड़ा सा गड्ढा करके उसमें जो पानी छन के आता उसी को पीते हैं और अभी भी उसी से गुजारा करते हैं। तो वहाँ से उठ करके अगर मैं आज Scientist बना हूँ तो सिर्फ एक ही चीज़ ने मेरी इतनी ज़्यादा हेल्प की है, वो है Navodaya. अगर मेरा entrance Navodaya में नहीं होता तो शायद मैं उसी गांव में मजदूरी या फिर खेती कर रहा होता। Navodaya में मेरा एडमिशन हुआ 1992 में, सिक्स क्लास में एंट्री हुई। फिर उसमें हालत तो ठीक नहीं थी मेरी पढ़ाई की, लेकिन मेहनत करते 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 मैं नाइन्थ क्लास में आके थोड़ा अपने आप को इस्टेब्लिश कर सका और मैं नाइन्थ क्लास में टॉप किया। उसके बाद फिर मैंने पीछे मुड़कर नहीं देखा। इस, वहीं से फिर मैंने ट्वेल्थ की डिग्री ली। ट्वेल्थ करने के बाद मैं कोशिश कर रहा था कि मेरी, मेरा सिलेक्शन जो है वो एमबीबीएस में हो जाए, लेकिन मेरा सिलेक्शन एमबीबीएस में नहीं हो पाया और वहीं से एक टर्निंग पॉइंट हुआ जो कि मुझे आज Scientist की ओर लेके गया। मैंने अपना admission Mhow veterinary college Jabalpur Indore में through all India quota veterinary council of India के थ्रू लिया और उसके बाद मैं एक दिन भी या कभी भी मैं घर में बैठ कर के नहीं रहा और वहाँ से ग्रेजुएशन करते करते मुझे ऑल इंडिया स्कॉलरशिप मिल गया। फिर मैंने इंडियन वेटनरी Research इंस्टीट्यूट से पीजी की, फिर स्कॉलरशिप के साथ ही मैंने इंडियन वेटनरी Research इंस्टीट्यूट से पीएचडी किया। उसके बाद मैंने सीएसआईआर नेट निकाला, आईसीआर नेट निकाला और फिर मेरा एडहॉक Scientist पे सिलेक्शन हो गया National Institute of virology Pune, जो Indian council of medical research के अंतर्गत आता है, और वहाँ से मेरे Scientist बनने की कहानी शुरू हुई। वो एक ऐसा लैब है जैसे हम लोग कहते हैं कि वुहान की, वुहान का लैब बी एस एल फोर था, वही लैब है वहाँ, बी एस एल फोर लैब है और इससे बड़ा लैब अभी भी दुनिया में नहीं बन पाया। मतलब मेरे कहने का मतलब है कि बी एस एल फाइव नहीं है, अभी बी एस एल फोर ही है जो हाईएस्ट लेवल का लैब है, जिसमें हम लोग इबोला, निपा जैसे वायरस को हैंडल करते हैं, क्योंकि उस तरह के वायरस को हैंडल करने के लिए बहुत ही इक्विप्ड लैब चाहिए होता है, जिसके अंदर नेगेटिव प्रेशर होता है, उसमें नहा के जाना पड़ता है, नहा के आना पड़ता है और केमिकल शॉवर भी लेना पड़ता है ताकि इन्फेक्शन बाहर ना आए और कोरोना जैसा कोई पेंडेमिक इस वर्ल्ड में ना फैले। मैं आपसे अब ये कहना चाहता हूं कि Navodaya ने मुझे दिया किया है। Navodaya एक ऐसा School सेंट्रल गवर्नमेंट का, जिसका नाम, पूरा नाम jawahar navodaya vidyalaya है। वहाँ पे हर वो सुविधाएं जो प्राइवेट स्कूल्स में होते हैं वहाँ पे हमें दिया गया। और उस समय जब मैंने 92 में वहाँ एडमिशन लिया, उसके एक दो साल बाद ही वहाँ कंप्यूटर भी आ गया था। और हमारा जो वर्क शुरू होता है वह सुबह पाँच बजे से शुरू हो जाता है, जब टीचर हमें ग्राउंड पे ले जा कर के पीटी कराते हैं, फिर हम लोग आ कर के नाश्ता करते हैं, उसके बाद फिर क्लास में जाके पढ़ाई करते हैं। क्लास जब दो बजे ख़त्म होती है तो उसके बाद भी ऐसा नहीं है कि आप खाना खा करके सो जाएंगे। क्लास करने के बाद आपको फिर से खाना खाने के बाद फिर से आपको वहीं जाना है और बैठ करके पढ़ाई करनी है और आपके एक्सपर्ट, सब्जेक्ट एक्सपर्ट बाहर बैठे रहेंगे, उससे आप अपने कॉन्सेप्ट को क्लियर कर सकेंगे। ये सिर्फ एक एक्टिविटी हुआ, वहाँ तो बहुत सारी ऐसी एक्टिविटीज़ होती हैं, जैसे मैं बताऊँ तो साइंस एग्जीबिशंस, जिसमें मेरा प्रोजेक्ट जो है नेशनल लेवल पे चंडीगढ़ गया था। एक प्रोजेक्ट मेरा राज्य स्तरीय कंपटीशन में डीआरडी टाटा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में गया था। और इस तरह से जो वहाँ का जो एक्टिविटीज़ होते रहते हैं, क्विज कंपटीशन होते रहते हैं और टीचरों का जो Motivation मिलता है। जहाँ तक मैं अपनी बात करूँ तो डॉक्टर प्रीति श्रीवास्तव मैडम थी जो मुझे साइंस पढ़ाती थी उस समय, वो बहुत मोटिवेट करती थी। और अपार्ट फ्रॉम Education जो सबसे ज़्यादा फैसिनेटिंग मुझे Navodaya का लगा है वो वहाँ का स्पोर्ट्स कल्चर है। कहते हैं हर सुनहरे समय का अंत होता है और हमारे Navodaya का सात साल का जो हमारा वहाँ रेसिडेंसी था वो ख़त्म हुआ और हम लोग वहाँ से निकल के मेडिकल की तैयारी के लिए पटना आ गए। वहाँ से रियल लाइफ शुरू हुआ, स्ट्रगल शुरू हुआ और फिर पता चला कि हम लोग किस जन्नत में थे। उस जन्नत की याद हमेशा आती रही, लेकिन हम लोगों ने अपना टारगेट नहीं छोड़ा और अंततः मैंने वेटनरी काउंसिल ऑफ इंडिया के थ्रू महू इंदौर कॉलेज, जो कि जवाहरलाल नेहरू कृषि विश्वविद्यालय के अंतर्गत आता है, उसमें एडमिशन ले लिया। और उसके बाद मैंने ऑल इंडिया एग्जाम दे करके जेआरएफ उठाया, जो कि मुझे इंडियन वेटनरी Research इंस्टीट्यूट के लिए पीजी में एडमिशन मिल गया। पीजी में एडमिशन लेने के बाद मुझे पुनः ऑल इंडिया स्कॉलरशिप मिला और मैंने इंडियन वेटनरी Research इंस्टीट्यूट से ही पीएचडी की। और उसके बाद मुझे मौका मिला जो इंडिया का सबसे बड़ा लैब है BSL four laboratory, National Institute of Virology under Indian Council of Medical Research में काम करने का एज एडहॉक Scientist. और वहीं से मेरी ज़िंदगी ने एक मोड़ लिया और आज मैं एक Scientist के रूप में आप सबके सामने खड़ा हूँ। जालमा में एज ए Scientist ज्वाइन के करने के पहले मेरा selection UPSC senior veterinary officer में हो गया था, जो कि मेरी पोस्टिंग उसमें अंडमान दिया जा रहा था, जिसे मैंने एक तरह से इज्जत के साथ नकारा, क्योंकि मुझे Scientist ही बनना था। और मैं जालमा में Scientist के पोस्ट पे ज्वाइन कर लिया, क्योंकि ज्वाइनिंग डेट एक सप्ताह के अंतराल पे ही था, इसलिए मुझे क्विक डिसीजन लेना था और मैंने डिसीजन लिया कि मैं Scientist बनूंगा। अगर Scientific कंट्रीब्यूशन की बात करें तो मैंने अपने टीम के साथ National Institute of virology में एक नए वायरस का इंडिया में पहली बार खोज किया, जिसका नाम है टायोमेन वायरस। और उसके बाद बहुत सारे वायरसेस पे मैंने काम किए हैं, जिसमें इबोला से लेकर के निपाह, क्यासनूर फॉरेस्ट डिजीज आदि शामिल हैं। लेकिन मुझे सबसे अच्छा काम करके लगा के एफ डी वायरस पे, जिसको मैंने महाराष्ट्र में पहली बार सिंधुदुर्ग एरिया में खोजा था और उसको हम लोगों ने आइसोलेट किया था पहली बार National Institute of Virology Pune में। मैंने अभी तक लगभग लगभग 10 प्रोजेक्ट्स पे काम किया है और अभी तक 20 Research आर्टिकल्स मैंने पब्लिश किए हैं। मैं बहुत सारे सोसाइटीज़, जो Scientific सोसाइटीज़ हैं, उसका मेंबर हूँ। पांच ऐसे सोसाइटीज़ हैं जिसका मैं लाइफ मेंबर हूँ और मुझे अवार्ड भी मिले हैं अपन अपने Scientific कंट्रीब्यूशन के लिए। मेरे Research पेपर बहुत ही हाईली रेप्यूटेड जर्नल्स में प्रकाशित हुए हैं, जैसे एल्सेवियर्स में। और अगर मैं पार्टिकुलरली कुछ नाम लेना चाहूँगा जर्नल्स के, तो वह है Indian Council of Medical Research, जो कि एल्सेवियर्स में तो नहीं है, लेकिन अभी उनका बहुत ही हाई इम्पैक्ट चल रहा है पोस्ट कोरोना। दूसरा जो जर्नल है वो है infection and immunity, inter virology. दो मेन अवार्ड है जिसकी मुझे बहुत खुशी हुई थी मिलने पर, वो है oral presentation award by Avian Association of India और corona warrior award by JALMA. क्योंकि मैं कोरोना के समय में भी एक आरटीपीसीआर की टीम में था, तो इसलिए मुझे दो साल तक उसमें काम करने के लिए मुझे सम्मानित किया गया। तो सवाल यह है कि हम लोग Navodaya को अपने दिल में क्यों बसाए बैठे हैं। Navodaya ने हम लोगों को एक ऐसा मुकाम दिया है, एक ऐसी ज़िंदगी जी है जहाँ पर हमें हार मानने के लिए नहीं सिखाया जाता, चाहे वो स्पोर्ट्स हो, Education हो, या फिर ज़िंदगी के कुछ और भी टफ सिचुएशंस हो जहाँ की दूसरे लोग हार मान जाते हैं, हम हार मानने वालों में से नहीं हैं। हमें ऐसी टफ और ऐसी दृढ़ शक्ति दी गई है Navodaya में कि हम किसी भी परिस्थिति में आगे बढ़ने के लिए तैयार रहते हैं। इसलिए हम Navodaya का गुणगान करते हैं और शायद ज़िंदगी भर करते रहेंगे, क्योंकि हम आज जो कुछ भी हैं Navodaya के कारण है। Navodaya ने हमें एक फाइटिंग स्पिरिट दी है जिसके कारण हम कभी हार नहीं मानते हैं। जब तक हम Navodaya में थे किसी भी तरह की कठिनाइयों का सामना नहीं करना पड़ा, लेकिन जब वहाँ से हम लोग बाहर निकले और वास्तविक दुनिया में पहुँचे तब पता चला कि ये दुनिया कितनी कठिन है, हमें कितनी मेहनत करनी है, दूसरे लोगों से कंपटीशन को हम लोग को अपने लेवल पे कितना ज़्यादा लेके जाना है कि हम उसे डिफीट कर सकें। और हम लोग तैयारी में लग गए, लेकिन किसी कारण से मेरा एमबीबीएस में नहीं हुआ, उस समय मैं बहुत ज़्यादा दुखी हुआ, लेकिन जैसा मैंने पहले बताया हार मानने वालों में से था नहीं और फिर मैं वेटनरी में एडमिशन लेकर के आज इस Scientist बनने तक की मुकाम तक पहुंचा हूं। मैं अपने Navodaya के छोटे भाइयों और बहनों को बताना चाहूँगा कि फिनेंशियल क्राइसिस आपको रोक नहीं सकता है। मैंने Navodaya में पढ़ाई की जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट था, फिर मैंने ग्रेजुएशन किया नेशनल स्कॉलरशिप लेकर के, फिर मैंने पीएचडी की वो भी नेशनल स्कॉलरशिप लेकर के। तो मैं आपसे कहना चाह रहा हूँ कि बहुत सारी स्कॉलरशिप्स इंडिया में हैं और आप अगर फिनेंशियली पुअर हैं फिर भी आप एक मुकाम हासिल कर सकते हैं, बशर्ते कि आपने ठान लिया हो। मैं अपने Navodaya के छोटे भाई बहनों को कहना चाहूँगा कि वर्क हार्ड लेकिन विथ कंसंट्रेशन। अगर आप रात भर भी पढ़ाई कर रहे हैं और कंसंट्रेशन नहीं है तो आपका कहीं भी सिलेक्शन होना बहुत मुश्किल हो जाएगा। लेकिन आप दो घंटा तीन घंटा भी कंसंट्रेशन से पढ़ रहे हैं तो आप दूसरों से बहुत आगे निकल जाएंगे। इसलिए पढ़ाई करते वक्त कंसंट्रेशन बहुत ज़रूरी है। और दो तीन बातें जो मैं कहना चाहता हूं कि पढ़ाई के साथ साथ खेल और तीसरा चीज़ नींद, ये तीन चीज़ों पे फोकस कीजिए, आपको आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता। इंपॉर्टेंट बात मैं आप लोगों को कहना चाहूँगा कि क्लास में कुछ बच्चे टॉपर होते हैं, कुछ मीडियम में रहते हैं और कुछ बैक बेंचर्स होते हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि वो पढ़ाई में ठीक नहीं होते हैं। आप एक कंपटीशन के थ्रू Navodaya में इंटर किए हैं, आप सब बराबर हैं, बशर्ते आप वहाँ मेहनत कर लें या वहाँ के बाद भी अगर आप मेहनत करेंगे तो जो टॉपर्स हैं उनको भी पीछे छोड़ सकते हैं। इसलिए ये हीन भावना कभी नहीं रखना है कि वो टॉपर था तो वही कुछ करेगा। कभी न कभी आप भी उसके बराबर या उससे आगे जा सकते हैं अगर आपने ठान लिया तो, क्योंकि आप पहुंचे हैं वहां से, वहां Navodaya जब आपका इंटर एंट्री हुई है तो वो कंपटीशन से हुआ है और उसे याद रखिएगा। अब हम बात करते हैं Navodaya पावर की। तो Navodaya के बच्चों का मुकाबला दूसरे सीबीएसई बोर्ड जैसे केंद्रीय विद्यालय के बच्चों से होता है। और जब ऑल इंडिया एग्जाम होता है, चाहे वो टेंथ का हो या ट्वेल्थ का हो, तो Navodaya के बच्चे ही प्रथम आते हैं। Navodaya के बच्चों का मुकाबला किससे होता है? उनका मुकाबला होता है प्राइवेट कॉलेजेस के बच्चों से, जिनको ट्यूशन की सुविधाएं मिलती है, घर में हर तरह के सुविधाएं होती हैं, उन्हें स्टडी मटेरियल बहुत अच्छे अच्छे मिल जाते हैं, बहुत बड़े बड़े कोचिंग से जुड़े रहते हैं। लेकिन हम Navodaya के बच्चे ना कोचिंग करते हैं, ना ट्यूशन पढ़ते हैं, ना हमें इसके लिए परमिशन दी जाती है। लेकिन हमारे School के टीचर्स हमें इस तरह से पढ़ाते हैं कि हम उनसे बराबरी से भी ज़्यादा, हम ये कह सकते हैं कि हम उनसे बहुत बेहतर पोजीशन में रहते हैं जब सीबीएसई का टेंथ और ट्वेल्थ का रिजल्ट आता है। अगर हम बात करें कि Navodaya के बच्चे प्राइवेट School के बच्चों से ज़्यादा बेहतर क्यों कर पाते हैं, तो विदाउट एनी डाउट मैं कह सकता हूं कि Navodaya के शिक्षकों का इसमें विशेष योगदान रहा है। वो दिन भर यूँ कहें कि सुबह पाँच बजे से लेकर रात दस बजे तक हमारे पीछे भागते रहते हैं, हमारे हर एक्टिविटीज़ में वो पार्ट लेते हैं और जहाँ भी हमें कन्फ्यूजन होता है, पढ़ाई में हो या फिर पर्सनल ज़िंदगी में, वो उन्हें सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। एक तरह से वो हमारे वहाँ गार्जियन, हमारे माता पिता की तरह बिहेव करते हैं, तभी हम आज इस मुकाम पे पहुँचे हैं। Navodaya में जो टीचर्स का सिलेक्शन होता है, मैं आपको बताना चाहूँगा कि वो ऑल इंडिया कंपटीशन के बेसिस पे होता है, इसलिए हमें बहुत ही हाईली क्वालिफाइड शिक्षक मिलते हैं और हमें वो एक अच्छी शिक्षा दे करके ज़िंदगी की ऊंचाइयों पे पहुंचाने का काम करते हैं। मैं एक बात कहना चाहूँगा, ये बहुत बड़ी बात है कि बहुत सारे नवोदयंस बहुत अच्छे पोस्ट पे हैं, लेकिन जो कुछ भी हमारे भाई बहन जो अच्छे पोस्ट पे नहीं पहुंच सके हैं, तो उनके लिए हमें आगे बढ़ के कुछ ना कुछ करना चाहिए ताकि वो भी एक अच्छी ज़िंदगी जी सके। उसमें ताकत तो है ही, उसमें वो भी चूँकि Navodaya में entrance के थ्रू आए थे, हो सकता है उनका जो परिस्थिति रहा हो Navodaya से निकलने के बाद वो इतनी अच्छी नहीं रही हो कि वो हमारे और आपके आ, समान आके खड़ा हो पाए, लेकिन कैपेबिलिटी है, ये याद रखिएगा। इसलिए हमें भी उन सबको, उन सब के लिए कुछ ना कुछ करने की ज़रूरत है। क्या करने की ज़रूरत है, ये हम लोग जो Navodaya का alumni meet होता है या फिर जो राष्ट्रीय स्तर का या राज्य स्तरीय का जो alumni meet होता है, उसमें अच्छे से डिस्कस करके इस काम को हम लोग गति दे सकते हैं। मैं Navodaya में पढ़ रहे अभी बच्चों के लिए ये कहना चाहूँगा कि Navodaya में तो टीचर्स आपके गार्जियन हैं ही, लेकिन जब आप वहाँ से बाहर निकलते हैं तो शायद आपको अच्छा गाइडेंस नहीं मिल पाता है और तब रास्ता भटकने के चांस ज़्यादा होते हैं। ऐसे समय में आप Navodaya से निकले हुए alumni से बात करें, उनसे गाइडेंस लें और उनके दिखाए पथ पर चलने की कोशिश करें ताकि एक आप एक मुकाम हासिल कर सकें और अपने रास्ते से भटकें नहीं। वो आपको जब गाइड करेंगे, वो अपने एक्सपीरियंस जब आपसे शेयर करेंगे, तब आप निश्चित रूप से एक पथ पकड़ करके अपने मंजिल की ओर बढ़ पाएंगे। इसलिए आप alumni के साथ हमेशा कांटेक्ट में रहिए, चाहे वो आपके Navodaya के हों या किसी और Navodaya के हों, क्योंकि हम सब एक हैं और सब एक दूसरे की सहायता के लिए हमेशा तत्पर रहते हैं। जैसे मैं Navodaya विद्यालय हंसडीहा दुमका का स्टूडेंट रहा हूँ और आगरा का जो alumni meet होता है वो हर बार मैं अटेंड करता हूँ। तो मेरे फ्रेंड्स जो भी डॉक्टर हैं या और अच्छे पोस्ट पे हैं, डॉक्टर्स खासकर वो लोग मेडिकल कैंप लगाते हैं और समाज को अपना सेवा देते हैं। तो ये एक तरह का जो समाज सेवा है, इसी तरह का हम लोग दूसरे वे में भी आप लोग इसका फायदा उठा सकते हैं कि आप सीनियर से अपने आगे बढ़ने के लिए कौन सा रास्ता तय करना है, कैसे तय करना है, इसके बारे में विस्तार में चर्चा कर सकते हैं। वो आपको जरूर गाइड करेंगे। मैं Navodaya में पढ़ रहे अपने छोटे भाई और बहनों से हाथ जोड़कर एक विनती करना चाहता हूँ कि आप लोग सोशल मीडिया से प्लीज़ दूर रहें। सोशल मीडिया आपका बहुत सारा समय खा लेगा। आपको लगता है कि सोशल मीडिया से हम पढ़ लेंगे या गूगल से पढ़ लेंगे, लेकिन वो किताब का सब्स्टिट्यूट बिल्कुल नहीं हो सकता है। इसलिए एनसीईआरटी जो है, जो सीबीएसई करिकुलम का हमारे लिए भारत सरकार ने निर्धारित किया है, एनसीईआरटी को आप हमेशा अपने साथ रखें, वही पढ़ें, वही गुने और उसी के हिसाब से एग्जाम की तैयारी करें। सोशल मीडिया, गूगल से दूर रहें। Navodaya में जो लाइब्रेरी है उसका आप भरपूर यूज़ कीजिए, क्योंकि आपको किताबें वहाँ फ्री मिल रही है, जर्नल्स फ्री मिल रहे हैं। आप बैठ के जब भी आपके पास लेजर टाइम हो वहाँ बैठ करके आप अपने नॉलेज को बढ़ाएं, क्योंकि सिर्फ किताबी ज्ञान जो हमें मिलता है वो आपको परीक्षा के लिए तो ठीक है, लेकिन जो जर्नल से हम लोग ज्ञान प्राप्त करते हैं वो आपको आगे बढ़ने में, फ्यूचर में, कंपटीशन में वो आपको बहुत हेल्प करने जा रहे हैं। चक दे इंडिया तो आपने देखी ही होगी, शाहरुख खान का एक डायलॉग है कि 35 मिनट आपके हैं और ये 35 मिनट आपसे कोई नहीं ले सकता। उसी तरह से आप जो Navodaya में सात साल गुजारते हैं ये आपका है, आप आपसे इसे कोई छीन नहीं सकता। लेकिन उस सात साल का आप किस तरह से इस्तेमाल करते हैं, किस तरह से उसका यूटिलाइजेशन करते हैं, किस तरह से अपने आप को ढालते हैं, ये आप पे डिपेंड करता है। करियर गाइडेंस की अगर मैं बात करूं तो जैसे कि मैं Scientist हूं, तो आप में से कोई भी अगर Scientist बनना चाहता है तो Scientist बनने के तीन चार तरीके हैं। जैसे कि आप लाइफ साइंस से Scientist बनना चाहते हैं तो बायोटेक्नोलॉजी या फिर माइक्रोबायोलॉजी या फिर बायोकेमिस्ट्री से पीजी पीएचडी करके Scientist बन सकते हैं। आप वेटनरी Scientist बनना चाहते हैं तो आप बीवीएससी एंड एएच की डिग्री लेने के बाद पीजी पीएचडी करने के बाद आप Scientist बन सकते हैं। इवन एमबीबीएस करने के बाद भी बहुत लोग Scientist बनते हैं क्योंकि उन्हें Research में ज़्यादा इंटरेस्ट रहता है। तो Scientist बनने के बहुत रास्ते हैं और उसमें से अगर आपको गाइडेंस की ज़रूरत हो तो मैं उसके लिए तैयार हूँ। धन्यवाद।